तो दोस्तों, आज मार्च की तेरह तारीख है, संडे है, छुट्टी का दिन है और आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कुछ एक ऐसे प्लांट्स, ऐसे पौधे जो कि आपको नर्सरीज पर केवल विंटर सीजन में ही अवेलेबल रहते हैं, लेकिन थोड़ी सी मेहनत करने पर और केयर करने पर ये जो पौधे हैं ये साल भर आपके गार्डन में ईजिली बने रहते हैं। तो जानते हैं कौन से ये पौधे हैं, क्या इनके नेम्स हैं जो ईज़िली आप इस मौसम में भी अभी जाती हुई सर्दी के मौसम में भी, लगभग जो गर्मी है वो स्टार्ट हो चुकी है और इस मौसम में भी अगर नर्सरी पर मिल जाए तो आप इनको परचेज़ कर सकते हैं। ये जो पौधे हैं ये बहुत अच्छा आपके गार्डन में रिजल्ट देंगे। इस लिस्ट का सबसे पहला जो पौधा है दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर ये गुलाब का पौधा है। गुलाब या रोज़ प्लांट आप कह सकते हैं। गुलाब के जितने भी पौधे रहते हैं ये नर्सरीज पर मोस्टली आपको विंटर सीजन में दिखाई देते हैं, क्योंकि इनका ग्रोइंग सीजन या फ्लावरिंग सीजन वो विंटर ही रहता है। लेकिन ये परफेक्ट टाइम रहता है इस तरह से गुलाब की बहुत सी वैरायटीज़ को कलेक्ट करने का और इनको ग्रो करने का। बहुत से कमेंट्स आते हैं कि गुलाब के पौधे को किस मौसम में किस समय पर रिपोर्ट करना सही रहता है। तो मैं आपको बता दूं, गुलाब के पौधे को आप या तो सर्दी की शुरुआत में या फिर इस समय स्प्रिंग सीज़न जो रहता है इस मौसम में इन पौधों को रिपोर्ट कीजिए, आपको जो रिज़ल्ट है वो बहुत अच्छा मिलेगा, पौधे आपके अच्छे से ग्रो करने लगेंगे। और जो मेरे दोस्त गुलाब पर वीडियोस देखना चाहते हैं, अगर आपके पौधे सही से ग्रो नहीं करते या उन पर हैवी फ्लावरिंग हैवी बर्ड्स नहीं आती या जो नई शूट्स हैं वो निकलते सार ही जलने लगती हैं, सड़ने लगती हैं, तो उसका जो वीडियो का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि इस तरह से उस प्रॉब्लम को जो है वो सही किया जा सकता है। इसके बाद नंबर दो पर है दोस्तों इस तरह से एशियाटिक लिली। एशियाटिक लिली या इसको लिलियम बोलते हैं। लिलियम के जो बल्ब्स हैं या फ्लावर्स हैं ये विंटर सीजन में ही खिलते हैं। और ये देखिए, ये लिलियम का पौधा है जो मैंने इसके बल्ब्स हैं केवल कुछ दिन पहले ही रिपोर्ट किए थे और आपके साथ वीडियो शेयर भी की थी। लगभग पाँच से सात दिन हुए इन पौधों को रिपोर्ट किए। ये देखिए कुछ इस तरह से ये लिलियम के फ्लावर्स रहते हैं और इसमें बहुत से जो कलर ऑप्शंस हैं वो भी अवेलेबल रहते हैं। तो अगर आपको इस मौसम में ये मिल जाए तो इसको ज़रूर परचेज़ कीजिए और इसके जो बल्ब्स हैं बहुत ईजिली सेव भी किए जाते हैं। किस तरह से करना है इसको जो वीडियो का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो ये वीडियो भी ज़रूर देखिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। नंबर तीन पर है दोस्तों डायंथस। डायंथस एक बहुत Hardy winter flowering plant रहता है। ये बहुत ईजिली पूरी गर्मी भर सर्वाइव कर जाता है। लेकिन जो खास बात है, ये जो पौधा है ये केवल विंटर सीजन में ही नर्सरीज पर दिखाई देता है। डायंथस पर भी ऑलरेडी मैंने जो अपनी वीडियोस हैं वो केयर को लेकर, रिपोर्टिंग को लेकर ऑलरेडी शेयर की हैं। ये देखिए, ये मेरे इसी सीज़न में ग्रो किए गए जो ये डायंथस के प्लांट्स हैं, इनमें कितनी हैवी फ्लावरिंग निकल कर आई है। जो खास बात, ये छोटे छोटे गमलों में भी बहुत ईजिली सर्वाइव करते हैं। तो इस समय भी अगर अभी तक आपने डायंथस को नहीं ग्रो किया, आप ग्रो कीजिए, बहुत ईजिली ये सर्वाइव कर जाते हैं पूरी गर्मी भर।
नेक्स्ट अगर बात करूँ दोस्तों, ये जो पौधा है इसको Kalanchoe या कलंकोई बोलते हैं। Kalanchoe में भी जो खास बात रहती है, एक तो ये सकुलेंट पौधा रहता है, दूसरा इसके फ्लावर्स एक बार खिलने पर बहुत लंबे समय तक प्लांट पर होल्ड करते हैं, लगभग 30 से 45 दिन। तो अगर आप इतने लंबे समय तक अपने गार्डन को फूलों से खिला हुआ देखना चाहते हैं तो इस प्लांट को ज़रूर ग्रो कीजिए। Kalanchoe या कलंकोई के भी जो पौधे हैं दोस्तों, ये बहुत से मल्टीपल कलर्स में अवेलेबल रहते हैं और इनको इस समय पर भी आप चाहें तो नर्सरी से लाकर प्रोपोगेट भी कर सकते हैं, ग्रो भी कर सकते हैं। ये भी बहुत ईजिली पूरा साल भर जो है वो सर्वाइव करते हैं। हालांकि मैंने पहले से वीडियोस जो हैं वो शेयर भी किए हैं और जल्द जो नई वीडियोस हैं वो भी शेयर करूँगा। नेक्स्ट जो प्लांट है दोस्तों, ये कार्नेशन का है। कार्नेशन में भी आपको बहुत सी तरह की जो वैरायटीज़ हैं वो नर्सरीज पर दिखाई देती हैं। तो कार्नेशन को भी आप बहुत ईजिली ग्रो कर सकते हैं। ये भी प्लांट्स बहुत हार्डी रहते हैं और बहुत ईजिली साल भर सर्वाइव भी कर जाते हैं। तो कार्नेशन को भी आप ग्रो कर सकते हैं। बहुत सुंदर ये पौधा दिखता है और इस तरह से बहुत नंबर्स में फ्लावरिंग करता है। अगला जो पौधा है दोस्तों, इस तरह से इसको जेरेनियम बोलते हैं। जेरेनियम में भी हैंगिंग वाली और इस तरह से जो सिंपल गमले में चलने वाली वैरायटीज़ जो हैं वो नर्सरीज पर अवेलेबल रहती हैं और इसमें बहुत सी कलर ऑप्शंस भी अवेलेबल रहती हैं। जेरेनियम के जो ये पौधे रहते हैं दोस्तों, ये गुच्छों में फ्लावरिंग करते हैं और बहुत सुंदर भी दिखाई देते हैं। जेरेनियम भी विंटर हार्डी प्लांट रहता है और समर सीजन में भी ईजिली सर्वाइव कर जाता है। तो जेरेनियम को भी आप इस समय पर भी परचेज कर सकते हैं और ईजिली अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट जो बहुत खूबसूरत सा पौधा रहता है दोस्तों, इस तरह से ये कैमेलिया फ्लावरिंग प्लांट रहता है। ये देखिए, ये मेरा कुछ तीन साल पुराना कैमेलिया का प्लांट है जिसको मैंने तीन साल पहले रिपोर्ट किया था। और ये देखिए विंटर सीजन में इसके जो फ्लावर्स हैं वो कितने सुंदर से निकल कर आए हैं। कैमेलिया पर भी ऑलरेडी मैंने वीडियोस जो हैं वो शेयर की थी किस तरह से इसको फर्टिलाइज़ करना चाहिए, किस तरह से इनको फ्लावरिंग के लिए रेडी करना चाहिए। ये देखिए बहुत सी क्वांटिटी में इसके जो फ्लावर्स हैं वो निकल कर आते हैं। तो इस मौसम में कैमेलिया का पौधा जो है वो केवल विंटर सीजन में ही नर्सरीज पर अवेलेबल रहता है। अगर आप चाहें तो इस पौधे को भी इस समय नर्सरी से परचेज करके अपने गार्डन में जगह दे सकते हैं। कैमेलिया के बाद अगर अगली बात करूं तो इस तरह से ये अजेलिया फ्लावरिंग प्लांट रहता है। इसके फ्लावर्स की जो पिक है वो कोशिश करूंगा आपको स्क्रीन पर दे दूं। ये देखिए, मैंने इस पौधे को भी जो है वो कुछ दिन पहले ही रिपोर्ट किया था और नर्सरी से परचेज़ किया था। ये भी पौधा ऐसे पौधों में रहता है जो ईज़िली सर्वाइव कर जाता है गर्मी के मौसम में। थोड़ा सा इसको हालांकि दूसरे प्लांट्स के अकॉर्डिंग थोड़ी सी एक्स्ट्रा जो केयर है वो देनी पड़ती है, लेकिन बहुत अच्छी एक फ्लावरिंग प्लांट की ऑप्शन रहती है जिसको आप ईजिली इस मौसम में नर्सरी से लाकर परचेज करके ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करूं दोस्तों, नेक्स्ट जो प्लांट है ये गुलदाउदी या क्रिसेंथेमम का रहता है। क्रिसेंथेमम के भी जो पौधे हैं ये विंटर सीजन की स्टार्टिंग में मोस्टली मानसून के बाद जो है वो नर्सरीज पर दिखना स्टार्ट होते हैं, लेकिन बहुत से ऐसी इनकी वैरायटीज़ हैं जो लगभग कह लीजिए कि दिसंबर जनवरी के बाद आकर खिलना स्टार्ट होती हैं। तो आप इस तरह से इनके जो पौधे हैं वो नर्सरी से कलेक्ट कर सकते हैं। ये बहुत ईजिली पूरी गर्मी भर आपके गार्डन में सर्वाइव कर जाएंगे और बहुत वैरायटीज़ में, बहुत कलर्स में इनके जो प्लांट्स हैं वो दिखते हैं।
अगले अगर पौधे की बात करूं दोस्तों, अगला जो पौधा रहता है ये गजनिया फ्लावरिंग प्लांट रहता है। गजनिया भी बहुत हार्डी एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट है और ईजिली ये जो पौधा रहता है गजनिया का, ये साल भर सर्वाइव कर जाता है। केवल बरसात के मौसम में थोड़ी सी इस पौधे को एक्स्ट्रा केयर दीजिए और इसमें भी बहुत सी जो कलर ऑप्शंस हैं वो नर्सरीज पर अवेलेबल रहती हैं। अगला जो ये बहुत ही खूबसूरत सा पौधा आपके साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, इसको पॉन्सिटिया फ्लावरिंग प्लांट बोलते हैं। पॉन्सिटिया का भी जो ये पौधा रहता है ये बहुत हार्डी रहता है। पॉन्सिटिया में हालांकि दो तरह की जो वैरायटीज़ हैं वो आपको देखने को मिलती हैं नर्सरीज पर। एक इसकी बॉल वाली वैरायटी जो बॉल शेप में रहती है, दूसरी इसकी नॉर्मल वाली वैरायटी, और दोनों देखने में बहुत खूबसूरत भी लगती है। इन पौधों को भी ईजिली आप सेमी शेड में ग्रो कीजिए तो पूरी गर्मी भर ये जो पौधे हैं ये आपके गार्डन में सर्वाइव कर जाएंगे। और इस वीडियो के लास्ट में जो ये प्लांट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ दोस्तों, ये जरबेरा फ्लावरिंग प्लांट है। जरबेरा के भी जो मोस्टली प्लांट्स हैं वो आपको विंटर सीजन में नर्सरीज पर दिखाई देते हैं, लेकिन इनमें भी जो खास बात रहती है ये परमानेंट रहते हैं और साल भर आपके गार्डन में सर्वाइव भी करते हैं। जरबेरा में भी बहुत सी जो कलर ऑप्शंस हैं नर्सरीज पर अवेलेबल भी रहती हैं, तो आप इनके पौधे बहुत ईजिली इस मौसम में ग्रो कर सकते हैं। आपको जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा मिलेगा। जरबेरा पर भी ऑलरेडी मेरी जो रिपोर्टिंग को लेकर, केयर को लेकर जो वीडियोज़ हैं वो अवेलेबल हैं। तो बस दोस्तों आज की इस छोटी सी वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं ऐसी कुछ एक और वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। और वीडियो का एंड करते हैं बहुत ही खूबसूरत से कैमिलिया के फ्लावर्स के साथ।